हिंदू धर्म में भगवान भोलेनाथ को कल्याण का देवता माना गया है। सृष्टि की रक्षा के लिए विषपान करने वाले महादेव अपने भक्तों की हर मनोकामना बहुत जल्द पूरी करते हैं। शिव जी के व्यक्तित्व के कई रंग हैं, इसीलिए उन्हें देवों के देव महादेव भी कहा जाता है। कहा जाता है कि भगवान भोलेनाथ को मनाना अत्यंत सरल है, वे जल्द ही अपने भक्तों पर प्रसन्न हो जाते हैं। धार्मिक मान्यता है कि जिस घर में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा आराधना की जाती है, वहां पर शुभता और संपन्नता का वास होता है। वैसे तो शिव जी की साधना अत्यंत ही सरल मानी जाती है, क्योंकि भगवान शिव मात्र जल और बेलपत्र चढ़ाने से प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामना पूरी कर देते हैं। लेकिन उनकी पूजा से जुड़े कुछ विशेष नियम भी हैं जिन्हें हर शिव भक्त को हमेशा ध्यान रखना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार शिवलिंग को घर के किसी ऐसे कोने में नहीं रखना चाहिए जहां पर उनका पूजन और दर्शन मुश्किल से संभव हो पाता हो। इसके अलावा शिवलिंग को एक बार कहीं पर स्थापित करने के बाद बार बार उसका स्थान बदलने की गलती नहीं करनी चाहिए। भगवान शिव की पूजा करते समय दिशा का विशेष ख्याल रखना चाहिए। भोलेनाथ की मूर्ति या चित्र को कहीं भी या किसी भी दिशा में नहीं रखें, बल्कि घर के ईशान कोण में ही अपना पूजा स्थान बनाकर उसमें पवित्रता के साथ रखें और नियमित रूप से शिव जी की पूजा करें। साथ ही भगवान शिव की पूजा हमेशा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके करनी चाहिए। शिव जी की पूजा में कभी भी बासी फूल न चढ़ाएं, उनकी पूजा में हमेशा ताजे पुष्प इस्तेमाल करें। साथ ही दूसरे दिन शिवलिंग पर बासी फूल न चढ़ा रहने दें। पूजा के दौरान बासी पुष्प हटाकर नया पुष्प चढ़ाएं। साथ ही कहा जाता है कि महादेव की पूजा में तिल और चंपा के फूल का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इसलिए इसे भूल कर भी न चढ़ाएं। शंख और तुलसी का प्रयोग भगवान भोलेनाथ की पूजा में भूलकर भी ना करें, क्योंकि ये दोनों ही चीजों का शिव पूजा में निषेध है। साथ ही कहा जाता है कि शिव की पूजा में हल्दी और सिंदूर भी ना चढ़ाएं। दुनिया में ज्ञान बहुत है और ज्ञानी तो उससे भी ज्यादा, लेकिन काम का ज्ञान सिर्फ मैं ही दूंगी। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।